नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 26 march 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का यह कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, चैत्र मास शुक्ल पक्ष की आज द्वितीया तिथि है जो रात्रि में सात बजकर के इक्यावन मिनट तक है और इसके पश्चात तृतीया तिथि है। रेवती नक्षत्र है प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट तक और इसके पश्चात अश्विनी नक्षत्र है। इंद्रयोग बालवकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज मीन राशि में प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के उनतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के अट्ठाईस मिनट तक का होगा। तो वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस योग में कोई भी कार्य किया जाए वो कार्य सिद्ध हो जाता है। और आज मां भगवती जगदम्बा पराम्बा ब्रह्मचारिणी के पूजन का दिन है। हर कोई चाहता है कि उसका भाग्योदय बहुत कम समय में ही हो जाए, कम उम्र में ही हो जाए और भाग्य का उसे सर्वथा साथ मिलता रहे। कहां पर बैठे हैं आपके भाग्येश? आपकी जन्म कुंडली में भाग्य के स्वामी कहां पर हैं? भाग्येश की एक ऐसी स्थिति जो इस बात की सूचना देता है कि जातक का भाग्य बाल्यकाल से ही जातक का साथ देगा। किस अवस्था में, किस स्थिति में, जानेंगे इस योग के बारे में आज दिव्य महाप्रयोग में। कैसे करें मां ब्रह्मचारिणी को प्रसन्न, कैसे करें जगदम्बा की आराधना कि इस जीवन काल में जो विपत्ति की घड़ी आ गई है, जो परेशानी आ गई है, उससे हमें मुक्ति मिल जाए। इस बारे में भी जानेंगे। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
मेष राशि में शुक्र का संचरण जारी है, तो वहीं मिथुन राशि में राहु संचरण कर रहे हैं। गुरु और केतु युति बनाकर धनु राशि में, तो वहीं शनि और मंगल युति बनाकर मकर राशि में संचरण कर रहे हैं। बुध का संचरण कुंभ राशि में जारी है। सूर्य और चंद्रमा युति बनाकर मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। चंद्रदेव प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट पर राशि परिवर्तन कर लेंगे और ये मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, नहीं आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। जन्म कुंडली का जो त्रिकोण भाव है, पंचम और नवम, पंचम भाव त्रिकोण है, नवम भाव त्रित्रिकोण है, और कुंडली के जो केंद्र के घर हैं यानी 1 4 7 10, ये छहों भाव अत्यंत महत्वपूर्ण माने गए हैं, ये तो आप सभी जानते हैं। केंद्र को विष्णु और त्रिकोण को लक्ष्मी की संज्ञा प्राप्त है, और सीधी सी बात है कि लक्ष्मी और विष्णु का संबंध बन जाए तो यह अपने आप में श्रेष्ठ हो जाता है। जन्म कुंडली में अगर त्रित्रिकोण का स्वामी यानी नवम भाव का स्वामी केंद्र के किसी भी भाव में जाकर के बैठ जाए, 1 4 7 10 किसी भी भाव में जाकर के बैठे, तो सामान्यतः ऐसे जातक का भाग्य बाल्यकाल से ही उसका साथ देना प्रारंभ कर देता है। निसंदेह उसके भाग्य शनि हो सकते हैं, भाग्योदय 36वें वर्ष के बाद ही माना जाएगा, लेकिन भाग्य का साथ जातक को बाल्यकाल से ही प्राप्त होगा। यानी यहां पर आपको समझना है कि भाग्येश कोई हो, भाग्येश कोई हो, विलंब से भाग्योदय का योग हो, लेकिन इसके बावजूद अगर केंद्र में जाकर के बैठे हैं भाग्य के स्वामी, तो जातक का भाग्य बाल्यकाल से ही जातक का साथ देगा, यह बात तय है। अब चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि, और जैसा कि मैंने कहा आज मां ब्रह्मचारिणी की आराधना का दिन है। मां ब्रह्मचारिणी की आराधना कैसे करनी है, वैसे तो मैंने आपको पूर्व में ही बता दिया है कि प्रत्येक व्यक्ति को यह करना है। किसी ने मुझसे कहा था मैसेज करके कि महामारी के लिए किसी और मंत्र का सुझाव दिया गया है। यह महामारी है, लेकिन यह महामारी आपके घर तक अभी नहीं पहुंचा है। यह महामारी है, लेकिन इस महामारी से अभी आप पीड़ित नहीं हैं, और इसलिए अभी आप केवल अपने घर को बचाने का प्रयत्न करिए। इसलिए मैंने रोगा न शेषा न पहन से तुष्टा इस मंत्र को जपने की सलाह दी थी, न कि जयंती मंगला काली।
आप रोगा नशेषा इस मंत्र को जपिए, अपने परिवार को बस आप सुरक्षित करिए। हर कोई अपने अपने परिवार को सुरक्षित कर ले, काम बन जाएगा। तो आपका बस एक ही कर्तव्य है, अपने परिवार को सुरक्षा देना, अपने परिवार को सुरक्षित करना, पूरा देश सुरक्षित हो जाएगा। तो आप बस इतना ही करिए। तो आज मां ब्रह्मचारिणी को प्रसन्न करने के लिए एक छोटा सा कार्य करिए, गुड़ से गौरी का निर्माण करिए। अब गुड़ से गौरी का निर्माण कैसे किया जाए, यह मुश्किल है, संभव नहीं है। तो हमारा शास्त्र क्या कहता है? गोमय गौरी फलमय गणेशंच। गोमय गौरी, गोबर से भी मां गौरी का हम निर्माण कर सकते हैं। तो आज तो गुड़ से निर्माण करना है। गुड़ को लेकर के रख लीजिए और उसी पर मां गौरी का ध्यान करिए, पुष्प अर्पित करिए, हाथ जोड़िए और कहिए, हे मां गौरी, आप इसी गुड़ में आकर के विराजमान हो जाइए। मंत्र की यह शक्ति है, प्रार्थना की यह शक्ति है कि परमात्मा को आप जहां चाहें वहां बुला सकते हैं, क्योंकि कहीं परमात्मा को बुलाना नहीं होता, वो कण कण में विराजमान है। बस आपको उनका ध्यान करना होता है और वो आपके सामने मूर्तिमान हो जाते हैं। तो मां ब्रह्मचारिणी को गुड़ में बुला लीजिए और उनकी आराधना करने के बाद थोड़ा सा अगर आपके पास गोघृत हो, इस परिवेश में, इस परिस्थिति में कोई भी उपाय बताने की जगह मुझे ऐसी स्थिति लग रही है दिमाग में कि कुछ भी बताया और लोगों को अगर वो प्राप्त न हो पाए, क्योंकि कई जैसे ही कल मैंने यंत्र के बारे में बताया, कई लोगों का प्रश्न आना शुरू हो गया कि भोजपत्र नहीं मिल पाया, जबकि मैंने विकल्प दिया था कागज का, फिर भी लोग भयाक्रांत हुए, टेंशन में आ गए कि अब क्या करें, हमें कहां से मिलेगा। मैंने विकल्प दिया था, आप चिंतित न हो, जो है उसी में काम करिए। तो अगर आपके पास गोघृत है तो मां की आराधना करने के बाद उनके ऊपर गोघृत अर्पित करिए, जितना आपके पास है उतना ही नहीं, एक चम्मच तो होगा ही, एक चम्मच अर्पित करिए। मां से प्रार्थना करिए और फिर वहीं पर बैठकर सर्वमंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इस मंत्र का जप करिए, इस मंत्र का जप करिए। और जो लोग रोगानुशेषा कर रहे हैं, यानी घर का कोई एक सदस्य, वो तो अपना काम करते रहेगा, पूरे परिवार की सुरक्षा हेतु ये मंत्र जपेगा। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का यह दिन क्या लेकर के आ रहा है। राशिफल को आप अपने अपने हिसाब से समझ लीजिएगा।
क्योंकि अब अभी 21 दिनों के लिए पूरे भारत में लॉकडाउन है और कोई भी घर से बाहर नहीं निकल सकता। पर फिर भी बहुत सारी संस्थाएं काम कर रही हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो काम कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है ये उनकी नौकरी है, तो उनको भी ध्यान में रखना होगा, विशेषकर उन्हीं को ध्यान में रखना होगा, क्योंकि उनका इस समय क्या समय चल रहा है, कैसा समय चल रहा है, उनके ऊपर प्रेशर भी होगा, वो खुद घिरे हुए हैं परेशानियों से, जाहिर सी बात है उनके लिए भी कैसा चल रहा है दिन, ये जान लेना अत्यंत आवश्यक है। बाकी आप तो घर में हैं और जो लोग घर में हैं वो घर में अपने लिए अपने राशिफल की स्थिति को समझ ले और जान ले उनके लिए क्या लेकर के आ रहा है आज का दिन। बात करेंगे मेष राशि के लिए। देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं। प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट पर आपकी राशि पर आ जाएंगे और शुक्र के साथ संबंध बना करके गज केसरी योग का निर्माण करेंगे। गुरु से उन, गुरु की उन पर दृष्टि होगी। दिन बहुत बढ़िया है आपके लिए, सफलता देने वाला है दिन। आज आपको अपना व्यवहार सकारात्मक और सहयोगात्मक रखना होगा। किसके लिए, किसके साथ? घर परिवार के साथ या जहां भी हैं, जहां कार्य कर रहे हैं वहां लोगों के साथ। और जो लोग नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, जिनके पास नौकरी नहीं है, वो थोड़ा धैर्य धारण करें। परिस्थिति बिल्कुल इस समय आपके पक्ष में नहीं है, किसी के पक्ष में नहीं है, तो जरा सा रुकें, निसंदेह जल्दी ही आपको सफलता मिलेगी। और जो लोग कार्यस्थल पर हैं, कार्य कर रहे हैं, आत्मविश्वास से पूरे दिन भरपूर रहेंगे और इसी आत्मविश्वास में आप लोगों की मदद करेंगे, सहायता करेंगे, आशीर्वाद मिलेगा आपको। तो वहीं व्यापारियों के लिए देखा जाए तो थोड़ा धैर्य रखने की आवश्यकता है। जितना काम आपके पास है काम करते रहिए। पूर्व से कोई समस्या आ रही है तो समस्या सुलझेगी, बस धैर्य रखिए। आज उलझन बरकरार रहने वाली है। झूठ मत बोलिए और झूठ बोल करके घर से बाहर मत निकलिए। आज आपके प्रेमी का मूड कुछ ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो वहीं दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी तू तू मैं मैं दिखाई पड़ रही है। मां जगदम्बा की आराधना का दिन है। इस समय घर में भी कलह का वातावरण नहीं होना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिए। और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है, घर में ही रह करके पढ़ाई करिए। कफजन्य रोग और आंखों से संबंधित परेशानी की संभावना बन रही है, सावधान रहिए, अपनी सेहत का ख्याल रखिए और मां ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए। गुड़ के ऊपर मां का आह्वान करिए और उनकी आराधना करने के बाद उनका अभिषेक घी से करिए। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो क्या लेकर क्या रहा है आज का दिन। आत्मविश्वास बनाए रखना होगा, आत्मविश्वास से भरे रहना होगा। कोई भी पारिवारिक समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं तो बस घर में है, बैठ करके पारिवारिक जनों के साथ बातचीत करिए और समस्या का निदान ढूंढिए। पूर्व में जितने आपने काम किए थे यूं समझ लीजिए कि उसका आपको लाभ मिल रहा है और उसी के चलते आपकी गाड़ी चलती चली जाएगी, कहीं रुकने वाली नहीं है।
और जो लोग कार्यस्थल पर हैं उनके लिए बता दूं, अधिकारियों से थोड़ी अनबन हो सकती है। इस घड़ी में, इस माहौल में आपको किसी भी प्रकार से अधिकारियों से अनबन नहीं करनी चाहिए। जरूरत पड़ने पड़ने पर अधिकारी जो भी कहते हैं उनकी बात से असहमति होती है तब भी सहमत होना ही जरूरी है, क्योंकि मिलकर काम करेंगे तभी काम चलेगा। भाग्य का साथ थोड़ा कम मिलेगा, घबराइए मत। तो जिन लोगों के मामले कोर्ट कचहरी इत्यादि में चल रहे हैं उनके लिए तो इस समय कुछ नहीं है, परिस्थितियां बिल्कुल आपके पक्ष में ही हो या ना हो, क्योंकि कोर्ट इत्यादि सभी बंद हैं, तो जैसा है उसको लेकर के आप फोन पर अपने वकील से बातचीत कर सकते हैं। और कोई आपसे पैसे की मदद मांग रहा है तो आज मदद कर दीजिए। वैसे तो दिया हुआ पैसा हो सकता है लौट करके ना आए, लेकिन सामने वाले की परिस्थिति नहीं होगी, उसको जरूरत होगी तो मदद कर दीजिए। प्रेमियों के लिए आज का दिन बिल्कुल प्रतिकूल बना हुआ है। प्रेमी के साथ मतभेद होने वाला है और अगर आप प्यार का इजहार करने वाले हैं, प्रेम का प्रस्ताव देने वाले हैं तो असफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन सुखद और सामान्य। विद्यार्थियों को मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी चाहिए, मेहनत करिए। शिक्षा में मन न लगे तब भी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। और आज नींद की कमी से आप परेशान हो सकते हैं, मन आपका अशांत और बेचैन हो सकता है। प्राणायाम करिए, इससे फायदा मिलेगा। और मां ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए। ब्रह्मचारिणी कैसा बनाना है तो गुड़ में मां का आह्वान करना है और आह्वान करके उनकी पूजा करके उनके ऊपर घी अर्पित करना है। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज काला है। मिथुन की बात कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है, मिला जुला करके देखा जाए तो दिन बढ़िया है। पूर्व के जितने भी रुके हुए काम हैं, जरूरी काम हैं, बस यूं समझ लीजिए कि अभी आपको कुछ दिन और धैर्य बनाए रखना है, ये सारे काम निपटेंगे, बस आपको धैर्य बनाए रखना है। ये आपके लिए बहुत जरूरी है और यही आपके लिए अच्छा है। धनागमन की सूचना मिलने वाली है और वहीं करियर में प्रगति का मौका भी आपको मिलेगा। कार्यस्थल पर आपके काम से सभी प्रभावित होंगे, लोग आपके लिए मददगार होंगे, तो वहीं कार्यस्थल पर साथ के लोग आपके लिए मददगार होंगे। और किसी को कोई जरूरत हो तो जिस प्रकार से आप अब सबकी मदद कर रहे हैं, बस इसी प्रकार से मदद अपनी जारी रखिए। आपकी मदद से सबको फायदा मिल रहा है। अचल संपत्ति से संबंधित कोई काम है, कोई विवाद है तो उसे सुलझाने के लिए परिवार के बीच अगर आप हैं तो बैठकर के बातचीत करिए, दिन अनुकूल है। व्यापारी हैं तो हो सकता है व्यापार को लेकर के फोन पर कोई बातचीत होगी, कुछ विवाद भी हो सकता है, तीखी नोकझोंक हो सकती है, आपको जरा सावधान रहना होगा और किसी से कर्ज न लेना है न कर्ज देना है। जीवन साथी के सहयोग से आज आपको फायदा मिलेगा। विद्यार्थियों को तनाव का सामना करना पड़ेगा, आत्मविश्वास में कमी महसूस होगी, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। और प्रेम संबंध में आज थोड़ी खटास आने वाली है। थकान और आलस्य आप पर हावी रहने वाला है। मानसिक तनाव से आप परेशान हो सकते हैं। मां जगदम्बा की आराधना करिए, सभी कष्ट दूर हो जाएंगे मां की कृपा से। मां ब्रह्मचारिणी, गुणमय गुण रूपी मां ब्रह्मचारिणी की आराधना करके, पूजा करके उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। और बात कर्क राशि की कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है, मिला जुला करके देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है। ये परीक्षा है, ये परीक्षा की घड़ी है।
यह परीक्षा है आपके सहन शक्ति की, आपके ताकत की, आपके दम की, आपके धैर्य की। कठिनाइयों को पार करने के लिए, कठिनाइयों से पार पाने के लिए आप कितना धैर्य रखते हैं। इस कठिन परीक्षा की घड़ी में आप कितना धैर्यवान हैं, इसी पर सब कुछ निर्भर निर्भर है। अगर आप समय के साथ चलते हैं तो बिल्कुल ठीक, नहीं चलते तो समय आपको छोड़कर आगे निकल जाएगा और ऐसी गलती न करिएगा। धनलाभ की स्थिति बन रही है, यात्रा के योग है परंतु यात्रा संभव नहीं है और विदेश से हो सकता है फोन पर आपकी बातचीत हो। कार्यस्थल पर है, कार्य चल रहा है आपका, कोई बड़ा बदलाव करने की सोच रहे हैं या कार्य छोड़कर के बीच में घर लौटने की सोच रहे हैं तो अभी आपकी आवश्यकता है अपना काम पूरा करिए, लौटने की आवश्यकता नहीं। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए देखा जाए तो दिन अच्छा है। अगर आप घर में रह करके काम कर रहे हैं, कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। तो वहीं व्यापारियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, सामान्य धन प्रदायक है और किसी करीबी मित्र की मदद से आपका कोई संशय आज दूर हो जाएगा। जरूरत से ज्यादा काम का बोझ मत लीजिए, घर में रह करके घर परिवार के साथ ही रहिए। घर परिवार के साथ रहना भी बहुत जरूरी है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों को तनाव का सामना करना पड़ेगा। सेहत आज आपकी बिल्कुल अच्छी। मां जगदम्बा पराम्बा ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए। गुण रूपी मां ब्रह्मचारिणी के ऊपर उनकी पूजा करके एक चम्मच या जितना आपसे हो सके घी अर्पित करिए। मां की कृपा होगी, हर परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज। और सिंह राशि की अगर हम बात कर लें तो दिन बहुत बढ़िया है, भाग्य आपके साथ है। प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट के बाद चंद्रमा भाग्य भाव में आपके चले जाएंगे, सौभाग्य का पूरा पूरा साथ मिलने वाला है। धन को लेकर के परेशान हैं और धन की आवश्यकता है तो आप प्रयत्न करिए, धन आपको मिल जाएगा। जीवन को बस सामान्य धारा में बहने दीजिए, किसी भी प्रकार के बेवजह की प्रेशर लेने की आवश्यकता नहीं है। आप बिल्कुल मत घबराइए, सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। जो लोग बेरोजगार हैं बस जरा धैर्य बनाए रखें, थोड़े समय की बात है, परिस्थिति बदल जाएगी। और जो लोग नौकरी के लिए बिल्कुल प्रयासरत हैं, करीब थे, उन्हें जल्द ही फोन पर ही सही नौकरी का प्रस्ताव मिलेगा या आपको रुकने के लिए कहा जाएगा। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो नई योजनाएं बनाने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। फोन पर लेन देन से संबंधित बातचीत होगी, लेकिन आपको सावधानी रखनी है और आज सावधानी से ही आपके भाग्य का साथ आपको मिल पाएगा। दूसरे के काम में कतई दखलंदाजी मत करिए। प्रेमी से आपको सहयोग मिलेगा, अगर पैसे की आवश्यकता है तो वो भी प्राप्त हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आने वाली है। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो बहुत बढ़िया है दिन। मेहनत आप करते जाइए, अभी परिणाम असंतुष्ट आपको करेंगे, लेकिन परिणाम देखने का समय नहीं है। परिस्थिति जैसी है इसमें केवल मेहनत करिए। सिरदर्द और मानसिक परेशानी हो सकती है, अगर परेशानी ज्यादा है, बुखार इत्यादि है तो तुरंत चेकअप करवाइए।
मां ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, उनके ऊपर घी अर्पित करिए और मंत्र जप करिए, सर्वमंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। कन्या की बात कर लें, आपको जरा सावधान रहना होगा। आत्मविश्वास बहुत ज्यादा है आपके अंदर, लेकिन अति आत्मविश्वास कई बार भारी पड़ जाता है। जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिए, अन्यथा नुकसान हो जाएगा स्वास्थ्य का और बाद में धन का। अगर आप कार्यस्थल पर हैं, काम कर रहे हैं, थोड़ा सा काम का दबाव होगा, आप परेशान भी होंगे, कोई बात नहीं, बस साथ के लोगों के साथ बने रहिए, वो सहयोग करेंगे, सारे काम आपके बन जाएंगे। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो कहीं भी निवेश नहीं करना है, निवेश करने से बचिए, आपकी थोड़ी सी गलती बड़ा नुकसान कराने वाली है। लापरवाही की गुंजाइश नहीं है, तनिक भी नहीं। इस समय के माहौल में लापरवाही बड़ा नुकसान दे सकती है। भाग्य के भरोसे मत रखिए, रहिए, और जो होगा वो देखा जाएगा, यहां पर भारी पड़ जाएगा। सो घर के भीतर ही रहिए, जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करिए, जीवन साथी के साथ रहिए, उनके साथ बातचीत करिए, अपनी परेशानियों का हल वहीं घर में ही मिलेगा, बाहर कहीं जाने की आवश्यकता नहीं। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों को आलस्य और थकान महसूस होने वाला है। स्वास्थ्य को लेकर के जरा सावधान रहिएगा। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, गुड़मय यानी गुड़ से बनी मां ब्रह्मचारिणी के ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात तुला राशि की कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। घर में सबके साथ मुस्कुराकर दिन कैसे बिताना है ये आप सबसे बेहतर जानते हैं, और मुस्कुराना, मुस्कुराकर सबसे मिलना ये तो सबको, सभी आपसे ही सीखते हैं। तो आज अपने इस गुण का लाभ उठाइए और ये जो गुण आपके अंदर भगवान ने दिए दिया है, इससे आप अपने घर का माहौल बिल्कुल खुशनुमा बना करके रखिए। धन से या कारोबार से जुड़ा कोई बड़ा फैसला करने के लिए यह समय अच्छा है, आप बिल्कुल फैसला ले सकते हैं। और अगर आप कार्यस्थल पर हैं तो आपकी कोशिशें हर प्रकार से सफल होने वाली हैं। कोई महत्वपूर्ण फैसला अगर आपको करना है तो बिना हिचके अपने आत्मविश्वास के बल पर फैसला लीजिए। व्यापारियों के लिए लाभ का समय है और वहीं कहीं निवेश करने की सोच रहे हैं तो अभी ऐसी कोई गलती मत करिए और साथ ही साथ घर से बाहर मत निकलिएगा। लापरवाही हो सकती है आपसे और यह लापरवाही भारी पड़ेगी पड़ेगी आपके साथ साथ आपके परिवार पर। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें फोन पर विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है। इस मामले में दिन अच्छा है। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मेहनत का समय है, खूब मन लगा करके पढ़ाई करिए और तो कोई काम है नहीं, पढ़ाई करिए। जरूरी चेकअप करवाते रहना है। गले से संबंधित, रक्त से संबंधित रोग की संभावना बन रही है। तनिक भी परेशानी दिखाई पड़े तुरंत डॉक्टर से संपर्क करिए। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आठ और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। वृश्चिक राशि की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि परिवर्तन करके सात बजकर के सत्रह मिनट पर षष्ठम भाव में चले जाएंगे। आज आपको अपने गुस्से पर, अपनी उत्तेजना पर नियंत्रण रखना होगा। घर का माहौल अगर आप खराब करने पर तुले हुए हैं तो यह बिल्कुल ठीक नहीं है। घर का माहौल खराब मत करिए। जहां तक हो सके सहयोग की भावना लाइए, समझौते की भावना लाइए, सबके साथ संबंध कैसे बना करके चलना है इस पर विचार करिए, तभी बिगड़ते काम बनेंगे। मेहनत करिए, मेहनत से सफलता मिल जाएगी। घर में रह करके सारे काम करिए। और जो लोग कार्यक्षेत्र में हैं, हो सकता है वो परेशान हो, दबाव के कारण विवाद की स्थिति बन रही है, जरा सावधान रहिएगा। कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं, अभी ऐसा कुछ भी नहीं करना। जो भी आपके नियमित काम है उन्हें ही जारी रखिए। और व्यापारी जो वर्ग हैं उन्हें आज लाभ मिलता दिखाई पड़ रहा है, जिसके चलते आपको खुशी मिलेगी। और आज कहीं भी कोई भी व्यर्थ की हरकत मत करिएगा। व्यर्थ की हरकत का अर्थ है घर से गाड़ी इत्यादि लेकर के घर से बाहर का निकल जाना, बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे। लव पार्टनर के साथ फोन पर बातचीत हो या जैसे भी हो, दिन अच्छा बीतेगा। जीवन साथी से सम्मान और प्यार मिलेगा। तो वहीं मैनेजमेंट क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। सेहत की बात करूं तो मानसिक अशांति और तनाव है, बाकी वैसे कोई रोग नहीं है, आप बिल्कुल सुरक्षित हैं। थकान और आलस्य भी हो सकता है। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, गुड़मय गुड़ से बना करके और उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन बढ़िया है। आपके विचारों में आज हो सकता है बार बार बदलाव आए, आप अपने मन को थोड़ा अस्थिर महसूस करेंगे, परंतु कोई बात नहीं, स्थिर मन से काम करिए। और जो भी जिम्मेवारी है, जो भी आप घर पे रह करके काम कर रहे हैं वो करिए। धनागमन है, धन लाभ होगा। तो वहीं अगर आप कार्यस्थल पर हैं तो दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज दूसरों की मदद करते करते आपकी भी मदद हो जाने वाली है। विपरीत से थोड़े आकर्षित आप होंगे। आकर्षण तो ठीक है, लेकिन अभी अपना पूरा का पूरा ध्यान काम पर लगाइए। तो वहीं अगर आप व्यापार करते हैं और स्वतंत्र व्यापार करते हैं तो दिन सामान्य रहने वाला है, किसी विशेष और बड़े लाभ की स्थिति नहीं दिखाई पड़ रही है। तो वहीं अगर आपका व्यापार साझेदारी में है और कोई बड़ा व्यापार है तो हो सकता है कुछ बड़ा फायदा हो। हालांकि कुल मिलाकर के देखा जाए दिन बढ़िया है, शांति से काट लेना है। कोई बड़ा फैसला लेने की सोच रहे हैं, आज मत लीजिए। जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करिए, बढ़िया रहेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया समय है। खुशी मना रहे होंगे आप, जो भी परिणाम आपके सम्मुख आया है या मिल रहा है उससे आप संतुष्ट हैं। सेहत बिल्कुल ठीक ठाक रहने वाली है। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, गुड़ से बना करके और उनके ऊपर घी का अर्पित करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। बात मकर राशि की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। घर पर हैं तो घर का माहौल खराब मत करिए, घर में कलह का वातावरण मत बनाइए, यह आपके लिए ठीक नहीं है।
आमदनी का नया जरिया आपको प्राप्त होने वाला है। जो घर में बैठे बैठे आपका दिमाग चल रहा है तो इससे कई सारे रास्ते आप ढूंढ रहे हैं, चाहे वो इंटरनेट के माध्यम से हो या और कई माध्यमों से आप धनागमन के रास्ते ढूंढ रहे हैं। हालांकि खर्च की भी स्थिति बन रही है, जरा सावधान रहिए। पारिवारिक जीवन हो या पेशेवर जीवन, हर क्षेत्र में संतुलन बना करके रखना है। घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो घर का माहौल खराब ना हो, इसका ख्याल रखिए। और वहीं अगर आप कार्यस्थल पर हैं, कार्य कर रहे हैं तो आपकी चहुओर तारीफ होगी। देखा जाए तो खुशियों से भरा है आज का दिन। कार्यक्षेत्र में कोई नई जिम्मेवारी और साथ ही साथ उपलब्धि भी आपको मिलेगी। अधिकारी आपकी बात को तवज्जो देंगे और आपकी कही बात को पूरी तरह से गंभीरता से लिया जाएगा। तो वहीं अगर आप घर पर हैं तो घर का, परिवार का पूरा समर्थन आपको मिलेगा। और अगर आप व्यापारी हैं तो घर पर रह करके ही काम करिए और आने वाले दिनों में आपको फायदा मिलने वाला है, जल्द ही फायदा मिलेगा। बस धैर्य बना करके रहना है और बिना सोचे समझे किसी भी प्रकार की टीका टिप्पणी से बचना है। प्रेमियों को जरा सावधान रहना होगा, प्रेम प्रस्ताव असफल होने वाला है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं, तूतू मैं मैं, और विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा है। बस फोन पर आपके सीनियर से आपको सहयोग मिल जाएगा, जो सहयोग मिल रहा है उस सहयोग का लाभ उठाइए और आगे बढ़ जाइए। जोड़ों का दर्द आज आपको परेशान कर सकता है। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए गुड़ से बना करके और उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। बात कर लेते हैं कुंभ, कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? धैर्य, संयम और सफलता आपके कदमों में। गोचर कुंडली में चंद्रमा प्रातःकाल सात बजकर के सत्रह मिनट पर आपकी राशि से पराक्रम में संचरण करना प्रारंभ करेंगे। जो भी कार्य कर रहे हैं पूरी पारदर्शिता के साथ करिए। कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं तो भरोसेमंद लोगों की सलाह पर लीजिए। और आपकी छुट्टी नहीं है, कार्यक्षेत्र में है तो कार्यक्षेत्र में कामकाज थोड़ा ज्यादा रहेगा, आपके ऊपर जिम्मेवारी थोड़ी ज्यादा होगी, पर मेहनत से आप काम करिए, काम से जी चुराने की आवश्यकता नहीं है। आज घर से बाहर जाने से पूर्व अपने पिता का आशीर्वाद अवश्य ले लीजिएगा और पिता के साथ कोई अनबन है तो उसे सुलझाने की कोशिश करिएगा। और घर में ही है तो पिता के साथ संबंधों में कोई परेशानी है उसे दूर करिए, पिता का सहयोग लीजिए, पिता की राय लीजिए, फायदा होगा। कोई निवेश करना चाहते हैं या कोई बड़ी खरीदारी करना चाहते हैं, अभी आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए। जो लोग कार्यस्थल पर हैं उनकी मेहनत का उनको नतीजा मिलेगा, सफलता मिलनी तय है। आज एक बात का आपको ख्याल रखना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है, घर से बाहर नहीं निकलना है। कोई गलत कदम आपको आपके पूरे परिवार को मुश्किल में डाल सकता है। जीवन साथी से आज आपको प्यार, उपहार और सहयोग मिलेगा। प्रेम संबंध मजबूत होने वाला है और विद्यार्थियों को मेहनत करनी चाहिए, मेहनत से भरा है दिन, सफलता मिलेगी। पेट दर्द से आप परेशान हो सकते हैं। बाहर आज जैसा भी हो सके भोजन बहुत सादा करिए, वैसे भी चीजों को थोड़ा कम कम ही इस्तेमाल करना है। आलस्य और थकान जारी रहने वाली है। सेहत का ख्याल रखिए, उसे कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, उनके ऊपर गुड़ से बना करके उनकी आराधना करके उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए नौ और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। मीन की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो दिन बढ़िया रहने वाला है। आर्थिक दृष्टिकोण से बिल्कुल आपके अनुकूल बना रहने वाला है दिन। नजदीकी रिश्तों में अगर कोई अनबन चली आ रही है तो आज बातचीत करिए। बातचीत करने से सारे अनबन दूर होने वाले हैं, चाहे वो परिवार के साथ हो, जीवन साथी के साथ हो, प्रेमी के साथ हो, अनबन दूर हो जाएगी। और कार्यस्थल पर अगर आप हैं तो कोई अतिरिक्त जिम्मेवारी मिलने वाली है, उसके लिए तैयार रहिए। जो भी चुनौती है उसे अवसर समझिए। भगवान ने आपको चुना, प्रकृति ने आपको चुना, इसे अवसर समझिए और लोगों की मदद करिए। व्यापारियों के लिए दिन सामान्यतः ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। फोन पर ही बातचीत होगी और वाणी से आज आप धन प्राप्त करेंगे। व्यापार में वैसे बहुत बढ़िया दिन नहीं दिखाई पड़ रहा है, सामान्य है, तो वहीं आज जोश में आकर के होश गंवाएंगे और कोई गलती करेंगे जिससे आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। पति पत्नी के बीच अगर कोई गलतफहमी है, यानी दाम्पत्य जीवन में कोई गलतफहमी है, तो उसे दूर करने का दिन है। दाम्पत्य जीवन सुखमय हो जाएगा, प्रेम संबंध में अनुकूलता बनी रहेगी और विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा नकारात्मक है, मन पढ़ाई में नहीं लगने वाला है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पिता की सेहत को लेकर के चिंता रहेगी। अगर पिता की उम्र ज्यादा है, जरा सा उनकी सेहत का ख्याल रखिए, स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। मां भगवती ब्रह्मचारिणी की आराधना करिए, गुड़ से बना करके उनकी भरपूर पूजा करके और फिर उनके ऊपर घी अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।